Hello my YouTube family, good morning with cold day. बहुत ठंड है यहाँ पे और कैमरा पकड़ा है मोटू भाई ने, उसे कमेंट करके मोटिवेट कर देना, क्योंकि मैंने ये वीडियो बनाने के लिए तीन चार बार रीटेक लिया है और उसका वो कह रहा है कि मेरे पाँव में दर्द हो रहा है, मुझे बैठने दो। <laughs> खैर एनीवेज टॉपिक पे आते हैं। तो आज का टॉपिक क्या है, मैं आज बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक डिस्कस करने वाला हूँ आपके साथ बिगिनर्स के बारे में। बिगिनर्स जो मिस्टेक्स करते हैं, कुछ मिस्टेक्स को मैं आज आपके साथ डिस्कस करूंगा इस वीडियो के थ्रू। अगर आपको लगता है कि हाँ काम का है ये वीडियो बिगिनर्स के लिए, तो आप उसको इस वीडियो को दिखा मतलब शेयर कर सकते हैं उसके साथ। अगर आपको पसंद आया तो आप एक लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो ध्यान से सुनना, मैं जो जो मिस्टेक्स आपको बताना चाहता हूँ या फिर एक बिगिनर को बताना चाहता हूँ इस वीडियो के थ्रू, प्लीज़ समझने की कोशिश करना। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो आज हमारा जो पहला मिस्टेक्स होगा बिगिनर्स के लिए वो होगा, बिगिनर्स अवॉइड करते हैं फुल रेंज ऑफ मोशन को। कोई भी एक्सरसाइज करने के दौरान आप फुल रेंज ऑफ मोशन को अवॉइड नहीं कर सकते, क्योंकि हमारा मसल ऐसे ही बना है कि हम उसको प्रॉपर कांटेक्ट करें और प्रॉपर स्ट्रेच करें, मतलब प्रॉपर सब कुछ प्रॉपर करना होगा। और हाफ रेंज ऑफ मोशन में क्या होता है, प्रॉपर कांटेक्ट नहीं होता और प्रॉपर स्ट्रेच भी नहीं होता। जैसे मैं आपको बता देता हूँ, अगर मान लीजिए मैं कर रहा हूँ डंबल से बाइसेप कर्ल, तो हाफ रेंज ऑफ मोशन में क्या होगा, ध्यान से देखना। ये देखिए, बहुत ही फास्ट रैपिडली और हाफ रेंज ऑफ मोशन यहाँ तक उठ रहा है और नीचे, और कोई कंट्रोल नहीं है, कांटेक्ट हो रहा है नहीं हो रहा है, कुछ फर्क नहीं पड़ता हाफ रेंज ऑफ मोशन में। लेकिन फुल रेंज ऑफ मोशन, लेकिन जब आप फुल रेंज ऑफ मोशन करते हैं तो आपका मसल प्रॉपर कांटेक्ट होता है और प्रॉपर स्ट्रेच होता है। यही तो है रूल, आपको प्रॉपर कांटेक्ट करना है और प्रॉपर स्ट्रेच, तब तभी तो आपको फायदा मिलेगा उस एक्सरसाइज का। लेकिन बिगिनर्स इसे अवॉइड करते हैं। लेकिन मुझे लगता है इस वीडियो को देखने के बाद वो शायद इस मिस्टेक्स को दोबारा नहीं करेंगे। बात करते हैं मिस्टेक्स नंबर टू, वो है ग्रिपिंग स्ट्रेंथ। ग्रिपिंग स्ट्रेंथ मतलब जब आप कोई एक्सरसाइज करते हैं, मान लीजिए आप चिन अप कर रहे हैं हैंग होके, तो आपका ग्रिपिंग स्ट्रेंथ स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है, तभी तो आप अपने बॉडी को उठा पाएंगे और नीचे ला पाएंगे। अगर आपके पास ग्रिपिंग स्ट्रेंथ ही नहीं है तो आप ज़्यादा देर तक होल्ड ही नहीं कर सकते। आप दो तीन चार रेप्स करने के बाद आप छोड़ देंगे, चिन अप आप कर ही नहीं सकते। इसलिए ग्रिपिंग स्ट्रेंथ बहुत काम आता है उस एक्सरसाइज के दौरान जहाँ पे ग्रिप का यूज़ होता है बहुत ज़ोर से। समझ रहे हैं मैं किस बात को बताने की कोशिश कर रहा हूँ। कोई भी एक्सरसाइज कर रहे हो, चाहे आप बेंच प्रेस कर रहे हो, चिन अप कर रहे हो, डंबल से बाइसेप कर्ल कर रहे हो, शोल्डर से साइड लैटरल रेजेस कर रहे हैं, डंबल से, शोल्डर से नहीं माफ करना, तो इसके लिए ग्रिपिंग स्ट्रेंथ होना बहुत ज़रूरी है। तो ग्रिपिंग स्ट्रेंथ आता कहाँ से? ग्रिपिंग स्ट्रेंथ एक्चुअली जब हम कोई भी डंबल को रैक से अनरैक करते हैं तो वो छोटे-छोटे एक्टिविटी बन जाता है हमारा ग्रिपिंग स्ट्रेंथ। और जब आप उसको लॉन्ग टर्म के लिए करते हैं तब आपका ग्रिपिंग स्ट्रेंथ स्ट्रांग हो जाता है, आपको पता भी नहीं चलेगा। और वही मिस्टेक्स अगर आप करते रहेंगे तो आपका ग्रिपिंग स्ट्रेंथ, ग्रिपिंग स्ट्रेंथ जो है वो वीक हो जाएगा और आप चिनअप नहीं कर सकेंगे, आप कोई भी एक्सरसाइज ठीक से परफॉर्म नहीं कर सकेंगे, क्योंकि आपको पावर ही नहीं है, उस वेट को पकड़ने की पावर ही नहीं है, तो आप कैसे करेंगे बताइए। इसलिए जब आप कोई भी वेट, चाहे आप बेंच प्रेस कर रहे हैं, उस प्लेट को खुद उठा के बार में डालिए, उसको खोलिए, जो भी आपको करना है आप खुद से कीजिए, किसी को हेल्प करने के लिए मत बोलिए। इससे आपका ग्रिपिंग स्ट्रेंथ बहुत इंप्रूव हो जाएगा और आपके लिए काम का होगा। Mistakes number third, no planning with pre workout meal. बहुत सारे बिगिनर्स क्या करते हैं, रोड साइड से केला खरीदते हैं और जिम चले जाते हैं खाते खाते। उसे लगता है वो केला उसे एनर्जी प्रोवाइड करेगा ड्यूरिंग वर्कआउट, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। मैं आपको बता देता हूँ, प्री वर्कआउट का रूल ही ऐसा होता है 30 टू 45 मिनट पहले कंज्यूम करने की, ताकि ड्यूरिंग वर्कआउट आपको मील प्रोवाइड होती, सॉरी एनर्जी प्रोवाइड होती रहे। ये आपको ध्यान में रखना होगा। लेकिन जब आप रोड साइड से केला खरीदने के बाद तुरंत खाने के बाद वर्कआउट शुरू करते हैं तो आपको वो एनर्जी प्रोवाइड नहीं करता एट इंस्टेंट, आपको वो एनर्जी प्रोवाइड करेगा 30 टू 45 मिनट बाद, तब तक आपका वर्कआउट ख़त्म हो चुका होगा। तो इसीलिए प्री वर्कआउट मील को 45 मिनट पहले लें, ताकि ड्यूरिंग वर्कआउट आपको एनर्जी मिलती रहे और जिस पर्पस के लिए आप उस केले को खा रहे हैं वो पर्पस पूरा हो जाए। बात करते हैं मिस्टेक नंबर फोर्थ, वो होता है ईगो लिफ्टिंग। ये बहुत ही कॉमन टॉपिक है और बहुत ही कॉमन मिस्टेक्स है एज ए बिगिनर के लिए ईगो लिफ्टिंग। ईगो लिफ्टिंग मतलब वो बहुत ज़्यादा वेट लिफ्ट करते हैं दूसरों को देख के। ये आपको नहीं करना चाहिए मेरे भाई। आपको ध्यान रखना होगा आपके स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग आप कितना वेट कंट्रोल में, फुल रेंज ऑफ मोशन में 10 से 12 रेप निकल पाए, आपको वही वेट चूज़ करना है। अगर आप दूसरों को देख के बेंच प्रेस में 80 किलो 90 किलो उठा रहे हैं और आपके पास स्ट्रेंथ बिल्कुल भी नहीं है तो ये आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं होगा, उल्टा आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हो। इसलिए आपको ध्यान रखना होगा, आप कोई भी वेट चूज़ करें, प्रॉपर चूज़ करें, प्रॉपर तरीके से करें, स्मार्टली ट्रेन करें अपने मसल को, अपने आप ही का बॉडी है यार, बेवकूफ़ वाला काम क्या करते हो? वो 60 किलो उठा रहा है, मुझे भी 60 किलो उठाना है शोल्डर प्रेस में, ये ज़रूरी तो नहीं है। वो 5 साल से मेहनत कर रहा है, जैसे कि मैं 5 साल से मेहनत कर रहा हूँ। अगर कोई 5 महीने से मेहनत कर रहा है तो क्या उसके पास वो एक्सपीरियंस होगा जो मेरे पास है, जो मैं उठा रहा हूँ, जब मैं वेट को उठा रहा हूँ शोल्डर प्रेस के लिए, क्या उसके पास वो एक्सपीरियंस है? वो कभी फेस किया है? वो बिगिनर है। इसीलिए ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, ईगो लिफ्टिंग ना करें।
और बात करते हैं फाइनल मिस्टेक्स जो है lack of focus. Lack of focus मतलब हम लोग जिम जाते हैं, जब मैं जिम जाता हूँ तो मैं बहुत सारे लड़के को ऐसे देखता हूँ, वो वर्कआउट वर्कआउट कर रहे हैं, अचानक फ़ोन उठा लिए, इंस्टाग्राम पे आ गए, फेसबुक स्टोरी डालने लगे, सेल्फी लेने लगे, बातें करने लगे किसी, वर्कआउट छोड़ के। एक सेट बेंच प्रेस का हो गया, उसके बाद 10 मिनट बातें कर लिया, उसके बाद फिर से एक सेट बेंच प्रेस किया। ऐसे आपको नहीं करना चाहिए मेरे भाई, आपको ध्यान रखना होगा आप जिस काम के लिए जिम जा रहे हैं वो एक पर्पस है। और कोई भी बिगिनर मुझे लगता है एक घंटे से ज़्यादा वर्कआउट नहीं करेगा, तो वो जो आप एक घंटे जिम में इन्वेस्ट कर रहे हैं वो एक पर्पस है। आपका हर सेट, हर रेप्स, हर एक्सरसाइज का एक पर्पस है, तभी तो हम लोग काउंट करने के बाद करते हैं कोई भी एक्सरसाइज, बारह, चौदह, पंद्रह ऐसे काउंट करते हैं ताकि हमारा अटेंशन बना रहे उस एक्सरसाइज के दौरान। लेकिन आप जो मिस्टेक्स करते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक ये सब घुस जाते हैं इन सब में, इससे आपका नुकसान है। आप फोकस रहिए तभी आपका ग्रोथ अच्छा होगा, आपके लिए बहुत अच्छा होगा, सब कुछ आपके लिए अच्छा होगा। इन पांच बातों को ध्यान रखना, मुझे लगता है ये मिस्टेक्स होता रहता है जिम में एज ए बिगिनर, बहुत सारे सीनियर भी ऐसे करते हैं, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ इन सारे मिस्टेक्स को ना करने की। मैं कोशिश करता हूँ, कभी-कभी तो मुझसे भी हो जाता है, लेकिन मैं अवॉइड करता हूँ। फ़ोन को तो मैं अवॉइड करता ही हूँ। एक मेरा एक आदत था पहले जब मैं जिम जाता था, अभी तो मेरा The Home Gym में वर्कआउट चलता है तो वहाँ पे इतना फ़ोन का एंगेजमेंट नहीं होता, जो भी होता है शूट के दौरान होता है। लेकिन पहले जब मैं जिम जाता था तो मुझे आदत था कि गाना सुनना पड़ेगा, नहीं तो मैं वर्कआउट ख़त्म ही नहीं कर पाऊँगा, मैं अटेंशन दे ही नहीं पाता था, क्योंकि बाहर से इतने लोग बातें करते थे, ध्यान उस तरफ चला जाता था, वर्कआउट क्या करें। इसलिए मुझे आदत पड़ गया था हेडफोन लेने के बाद वर्कआउट करने की, लेकिन वो आदत भी अभी छूट गया है और ये मेरे लिए अच्छा ही होगा शायद। बस इतना ही बताना था आपसे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, मेरी बातों से आप सहमत हैं, तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना, शेयर कर देना उन ज़रूरतमंद दोस्तों के साथ। और मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ टक करके सब्सक्राइब कर देना, भाई को मोटिवेट फील होगा, भाई आपके लिए और ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक टच करता रहेगा। बिगिनर के लिए एडवांस, एडवांस लोग तो शायद देखेंगे नहीं, उन्हें तो ऑलरेडी पता होगा, वो लोग कोच हायर करते हैं, लेकिन मुझे लगता है बिगिनर्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है और शायद इस वीडियो को देखने के बाद एक चेंजिंग मोमेंट आ सकता है। बस इतना ही बताना था आपसे, मिलेंगे कल एक न्यू वीडियो के साथ। Bye bye.